बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। परफ्यूम की बॉटल और परमानेंट मार्कर का ऐसा कमाल का kitchen tips और भी बहुत सारे बेहतरीन से kitchen tips जो आपने पहले देखे नहीं होंगे और लेकिन है बहुत कमाल के, जैसा कि ये पाउडर और जो है सॉक्स का इस गर्मियों में बहुत ज़्यादा ही काम आने वाली टिप्स हैं ये सारी ही। I hope आपको मेरी टिप्स पसंद आए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो को पूरा देखिएगा। टिप नंबर वन हमारे इस तरह के बर्तन के हवाले से है। जब भी हम पानी उबालते हैं या चावल जिस बर्तन में बनाते हैं उसमें पानी उबल उबल के जो है नीचे का पैंदा जो है काला सा हो जाता है, बिल्कुल शाइन नहीं आती, बिल्कुल चमक उड़ जाती है। बर्तन ऐसे लगता है काफ़ी पुराने हो चुके हैं, हालांकि वो नए होते हैं। तो इन बर्तनों को हम बिना कोई केमिकल, बिना विनेगर के चमकाएंगे। यहाँ पे मैंने डाल दिया है नमक और इसके साथ मैंने डाल दिया है आधा नींबू का रस और, और कुछ भी नहीं लेना हमें, थोड़ा सा बस डिश वॉश जेल जो हमारे पास है वो ले लेंगे। अगर वो नहीं है तो कोई भी साबुन जिससे आप बर्तन धोते हैं वो ले लेना है और उसको आपने स्क्रबर के साथ इस तरह से रगड़ देना है। तो इस तरह से हम मांजेंगे और आप देखेंगे धीरे धीरे जो पानी जला हुआ होता है नीचे पैंदे में कालक पड़ जाती है, वो देखिए धीरे धीरे निकल के साफ़ होने लग जाएगी और आपके बर्तन जो है चमक उठेंगे। अभी मैं आपको अच्छे से इसे रब करके और दिखाती हूँ इसके अंदर से कितना काला निकला है। तो यहाँ देखिए बिना कोई केमिकल यूज़ करे हुए बर्तन चमक गए हमारे। अब धो के दिखाते हैं तो देखिए माशाअल्लाह क्या चमक आई है बर्तनों में। तो इस तरीके से आप अपने कोई भी बर्तन साफ़ कर सकते हैं। I hope आपको मेरी ये टिप्स पसंद आई होगी। तो चलिए बढ़ते हैं टिप्स नंबर टू की तरफ, जो कि इस तरह के जीन्स के पैंट के हवाले से। तो जब भी इन्हें हम फोल्ड करते हैं ना, क्या होता है ना, इनकी तह खुल जाती है, या फिर हम अगर इसे हैंगर में टांग देते हैं तो हैंगर से ये पैंट जो है भारी वजन के वजह से नीचे गिरने लगती है। तो चलिए इसको हैंगर में रखने का बिल्कुल नया तरीका आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो देखिए इस तरह से आपने हैंगर में इसे डाल देना है और अब देखेंगे बिल्कुल भी ये हैंगर से नीचे नहीं गिरेगी। और भी जगह है इसमें, और भी पैंट और भी कपड़े आ सकते हैं। तो I hope आपको मेरी ये टिप जीन्स के पैंट को ऑर्गेनाइज़ करने के हवाले से अच्छी लगी होगी। लगी है तो जल्दी से वीडियो को लाइक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं टिप्स नंबर थ्री की तरफ, जो कि वैसलीन और नेल पेंट के हवाले से है। ये भी बहुत यूज़फुल सी टिप्स हैं जो भी नेल पेंट्स लगाते हैं उनके लिए। तो मैं तो वैसे लगाती नहीं इतनी क्योंकि नमाज़ें पढ़नी होती हैं। तो यहाँ देख लीजिए इस तरह से जब हम नेल पेंट लगाते हैं ना तो हाथ हमारा इतना ज़्यादा कहीं ना कहीं हिलता है और नेल पेंट जो है हमारा इधर उधर लग जाता है और फिर इसे हटाते तो अच्छे से फिनिशिंग से नहीं लग पाता। तो अगर आप चाहते हैं ना बिल्कुल फिनिशिंग से नेल पेंट लगे और इधर उधर लगे तो हट जाए आराम से, तो उसके लिए मैं आपके साथ इस जो है ये टिप्स शेयर कर रही हूँ ताकि आराम से आपका नेल पेंट अच्छा लगे। तो थोड़ी सी वैसलीन ले लेनी है, यह आमतौर पे सभी घर में मिल जाती है। और साइडों में जहाँ हमें चाहते हैं ना लगे नेल पेंट और लगे तो निकल जाए तो वहाँ लगा ली है नेल्स को छोड़ के। और अब हम जो है नेल पेंट अप्लाई करेंगे जिस तरह से भी आपको पसंद है, मोटा या पतला, जिस तरह से भी लगाना लगा लीजिए। और जब इधर उधर जो नेल पेंट लगेगा ना, उसे किस तरह से आपने रिमूव करना है वो मैं आपको चल के आगे दिखाती हूँ और हटा के भी दिखाऊंगी। तो देखिए मैंने लगा लिया और यहाँ देखिए लग चुका है। अब मैं आपको साफ़ करके दिखा देती हूँ। तो देखिए वैसलीन की हेल्प से ना क्या होगा ना, जो भी नेल पेंट इधर उधर हमारा लगा था ना वो जो है साफ़ हो जाएगा। I hope आपको मेरा ये तरीका जो पसंद आएगा और ये बहुत अच्छा तरीका और बहुत अच्छी टिप्स है, बहुत जो है काम करती है। आप इसे अपना के देखिएगा और अपने प्यारे प्यारे फीडबैक जो है हमारे साथ शेयर करिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं टिप्स नंबर फोर की तरफ, जो इस गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा आपके काम आने वाली है। तो देखिए सॉक्स गर्मी में हम सभी पहनते हैं, छोटे बच्चे हों बड़े हैं, जो भी बाहर जाते हैं सभी पहनते हैं। स्कूल जाना होता है बच्चों ने तो सभी पहनते हैं। तो गर्मियों में इतना ज़्यादा पसीना, इतना ज़्यादा स्वेटिंग होती है और गंदी स्मेल आती है, तो उससे बचने के लिए आपने क्या करना है ना, अपने पैरों पे ना अच्छे से पाउडर को जो है लगा लेना है। आप चाहें तो सॉक्स के अंदर भी पाउडर डाल के और पहन सकते हैं और फिर सॉक्स के नीचे भी पाउडर लगा के शूज़ पहन लें तो बिल्कुल भी आपको जो है बहुत ज़्यादा स्वेटिंग नहीं होगी, गंदी स्मेल नहीं आएगी और आप जो है आपके पैर बिल्कुल अच्छे बने रहेंगे। तो इस गर्मियों में इस टिप्स को ज़रूर अपनाइएगा, बहुत हेल्पफुल है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो कि बहुत ही काम की है। तो देखिए परफ्यूम और जो है परमानेंट मार्कर और जो है यहाँ पे मैंने लिया पेन। इससे मैं आपको ना बहुत ही जो हेल्पफुल सी टिप्स शेयर करूँगी। जिस भी घर में बच्चे होते हैं ना, तो मार्कर हो या पेन्स हो ना, चला देते हैं और कहीं पे भी चला देते हैं अपने हाथों में भी, और फिर नहीं दाग लग जाते हैं। और परमानेंट मार्कर तो ऐसे होते हैं वो जल्दी हटते नहीं हैं। तो आपने क्या करना, परफ्यूम लेना है और इस तरह से स्प्रे करेंगे ना तो देखिए जो परमानेंट मार्कर का निशान है ना वो सारा हट जाएगा। तो मैं आपको ना ये जो मैंने पेन के साथ भी करके दिखा देती हूँ कि पेन भी अगर जो अगर बच्चे लगा लेते हैं ना कहीं या वॉल पे या ड्रेसेस पे या अपने हाथों पे, तो इस तरह से आप ना परफ्यूम की हेल्प से ना उसे हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। तो I hope आपको मेरी ये टिप्स भी पसंद आएगी। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी लास्ट टिप्स की तरफ, जो कि अगेन जीन्स के पैंट से रिलेटेड है। तो देखिए जब भी हम जीन्स के पैंट को फोल्ड करने बैठते हैं ना तो हमें मुश्किल होती है कि किस तरह से हमें इसे बहुत अच्छे से जो फोल्ड करें और छोटी इसकी तह बने और कम स्पेस ले अलमीरा में। तो आपने क्या करना है, इस तरह से ना इसे फोल्ड कर लेना है, जो कि देखने में भी अच्छी लगती है फोल्ड करी हुई और आपकी अलमीरा में स्पेस भी कम लेती है। तो देखिए इस तरह से बस आपने कर लेनी और आप चाहें तो इसकी और छोटी सी तह कर सकते हैं, वो भी आपको मैं करके दिखाऊंगी। और देखिए खुलेगी भी नहीं इसकी तह। तो I hope आपको मेरी सारी टिप्स पसंद आई होगी। तो कौन सी वाली सबसे ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट करके मुझे बताइएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है इस तरह की वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।